Hi friends, this is Bibhudatta from sahoo technoguide. आज के ये वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ best air mouse cum keyboard का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। इसको आप आपका android tv में यूज कर सकते हैं या android tv box वगैरह में भी यूज कर सकते हैं। और इसका खासियत है इसमें आपको IR Learning फैसिलिटी भी मिल जाता है। अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहाँ पे जाके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारे चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप वीडियो देखने के बाद कमेंट सेक्शन में मुझे सजेशन दे सकते हैं, तो आपका सजेशन मेरे लिए काफी वैल्यूएबल रहेगा मेरा वीडियो को इंप्रूव करने के लिए। सो लेट गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स, ये जो airmouse with keyboard है ये आपका android tv में भी काम करता है और android tv box वगैरह में भी काम करता है। ऐसे देखा जाए तो ये आपका विंडोज लैपटॉप में भी काम करेगा, मोबाइल फोन में भी काम करेगा, विथ मैक में भी काम करेगा। तो ये दो वेरिएंट में आता है, जैसे कि एक में वॉइस एनेबल रहता है, मीन्स उसमें माइक्रोफोन है, आप वॉइस कमांड दे के आपका android tv या टीवी बॉक्स में कुछ भी ओपन कर सकते हैं। दूसरा जो है वो नॉन वॉइस है। तो यहाँ पे हम जो वीडियो में देखने वाले हैं ये नॉन वॉइस वाला है। तो ये airmouse का खासियत है, इसमें IR Learning फैसिलिटी है। जैसे कि IR Learning फैसिलिटी में आप आपका टीवी का कोई भी डेडिकेटेड एक बटन जो काम करता है टीवी में, उसको IR Learning के थ्रू में ये airmouse में ले सकते हैं। मीन्स जैसे अगर एग्जाम्पल हम देते हैं, एक पावर बटन रहता है हमारा सभी टीवी या टीवी बॉक्स में, तो पावर बटन का की को अगर हम IR Learning कर देते हैं airmouse का एक की में, तो वो की को अगर आप प्रेस करते हैं तो आपका टीवी ऑन भी होगा और ऑफ भी हो जाएगा। तो ये जो airmouse है ये आपको अमेजन डॉट इन में मिल जाता है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हूँ, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए अभी बॉक्स पैक के पास। तो ये हमारा कोरियर बॉक्स पैक है, इसको हम ओपन कर देते हैं। तो ये हमारा airmouse का ओरिजिनल बॉक्स पैक है। यहाँ पे 2.4 गीगाहर्ट्ज मोशन सेंसिंग airmouse से ही है और यहाँ पे airmouse keyboard और मोशन सेंसिंग गेम वगैरह आप यहाँ पे खेल सकते हैं। और ये एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम में चलता है, विंडोज में, मैक में, लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में ये चलता है। तो यहाँ पे उसका बेसिक फंक्शन डिटेल्स लिखा गया है। ये 10 मीटर रेंज में काम करता है और ये airmouse का ऑन ऑफ का बटन भी है। और यहाँ पे एप्लीकेबल टू लिखा गया है Android TV box, mini PC, smart TV, projector, H T P C और यहाँ पे all in one PC slash TV. तो इसमें आप इसको यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको ओपन कर देते हैं। तो यहाँ पे आपको तीन ही कंटेंट मिलता है, एक यूजर मैनुअल है, तो पहले इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसको कैसे यूज करेंगे डिटेल्स में लिखा गया है और ये टोटल इंग्लिश में है। और यहाँ पे एक नानो रिसीवर मिलता है, इसको आप आपका android TV या android TV box वगैरह में कनेक्ट कर सकते हैं। और ये हमारा मेन यूनिट, जैसे कि यहाँ पे काफ़ी कुछ कीज आपको मिल जाता है। जैसे सबसे ऊपर दिया गया है पावर बटन, तो इससे आप पावर ऑन ऑफ कर सकते हैं। और यहाँ पे एक इंडिकेटर लाइट दिया गया है, जैसे कोई भी की अगर आप प्रेस करते हैं तो ये इंडिकेटर लाइट जो है वो चालू हो जाता है। और यहाँ पे रिव्यू एंड फॉरवर्ड दिया गया है और यहाँ पे नेक्स्ट, यहाँ पे प्रीवियस दिया गया है। ये जूम इन जूम आउट, ये दो की यहाँ पे दिया गया है। ये प्ले एंड पॉज है, ये सर्च के लिए है। ये होम बटन है, ये मेन्यू बटन, ये बैक बटन है और ये नेविगेशन की है और बीच में ओके है। और यहाँ पे वॉल्यूम अप डाउन है, मीन्स प्लस एंड माइनस है। यहाँ पे प्रोग्राम प्लस माइनस है। और यहाँ पे दो बटन दिया गया है, जो कि यहाँ पे एक बटन दिया गया है, जैसे ये airmouse है तो आप यहाँ पे इसे मूव करेंगे तो आपका टीवी में जो माउस का कर्सर है वो मूव होता है। तो ये बटन को प्रेस करने से आपका माउस का कर्सर जो है वो बंद हो जाता है। ये म्यूट बटन है, यहाँ पे न्यूमेरिक बटन दिया गया है और न्यूमेरिक बटन को डिलीट करने के लिए यहाँ पे डिलीट बटन दिया गया है। और ये साइड में एक मीडिया की है, मीन्स इसको अगर आप प्रेस करते हैं तो आपका टीवी में जो भी ऑडियो वीडियो वगैरह होगा या आप एक्सटर्नल कुछ भी लगाए हैं, टीवी में पेन ड्राइव हुआ या एसएसडी लगाए हैं, तो उसके अंदर जो भी ऑडियो वीडियो है वो आपको दिखा देगा। और यहाँ पे और दो की दिया गया है, ये इंटरनेट का है और नीचे कुछ बटन दिया गया है और यहाँ पे टीवी का बटन है। तो यहाँ पे ये जो पावर बटन एंड यहाँ पे जो चार बटन दिया गया है, टोटल पांच बटन, इसको आप IR Learning कर सकते हैं। और ये जो टीवी का बटन यहाँ पे दिया गया है, ये बटन के थ्रू में ये पांच की जो है IR Learning होता है, जो कि मैं वीडियो का लास्ट में आपको बताऊंगा। और इसका बैक साइड देखा जाए तो यहाँ पे कीपैड दिया गया है, अगर आपको कुछ भी सर्च करना है या टाइप करना है तो इसके थ्रू में आप टाइप कर सकते हैं। और यहाँ पे लगभग सभी की का फैसिलिटी दिया गया है विथ सिंबल के साथ। और ये जो सेक्शन है ये उसका बैटरी का सेक्शन है, दो थ्री ए का बैटरी लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं ऑलरेडी बैटरी लगा चुका हूँ, कंपनी आपको बैटरी प्रोवाइड नहीं करता, आपको ये खरीद के लगाना पड़ेगा। तो मैं अभी airmouse का डोंगल जो है वो टीवी में कनेक्ट कर दिया हूँ। तो यहाँ पे पावर बटन को मैं IR Learning कर चुका हूँ, तो इसको मैं बाद में आपको दिखाऊंगा। जैसे कि अभी हम यहाँ पे अगर माउस को एनेबल कर देते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका माउस का कर्सर टीवी में आ गया है। सेकंड, अगर आप यहाँ पे देखेंगे, जैसे अभी हम ये यूट्यूब को ओपन कर देते हैं, तो यूट्यूब में ओपन करने के बाद कोई भी कंटेंट अगर आप प्ले करते हैं, जैसे ये कंटेंट मैं प्ले करता हूँ, यहाँ पे ओके कर दिया तो ये प्ले हो गया। तो यहाँ पे अगर हम नेक्स्ट बटन को प्रेस कर देते हैं तो नेक्स्ट वीडियो चालू हो जाता है। तो यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो चालू हो गया। तो यहाँ पे प्रीवियस बटन को अगर हम क्लिक करते हैं तो प्रीवियस वीडियो जो है वो चालू हो जाता है। और यहाँ पे जो फॉरवर्ड एंड रिव्यू का बटन है ये यहाँ पे काम नहीं कर रहा है। तो ये जो कर्सर है इसको भी आप बंद कर सकते हैं। जैसे ये डेडिकेटेड बटन में आपको बताया था, ये बटन को प्रेस करते हैं तो कर्सर जो है ये मूव होना बंद हो जाता है। फिर से ये बटन को अगर हम प्रेस करते हैं तो कर्सर फिर से चालू हो जाता है। तो मैं यहाँ पे एक कंटेंट प्ले करके आपको दिखाता हूँ। जैसे ये एक मूवी जो है, ये प्ले हो गया। तो यहाँ पे इसको आप पॉज भी कर सकते हैं। जैसे ये प्ले एंड पॉज का बटन है, इसको प्रेस करते हैं तो ये पॉज हो जाता है। यहाँ पे फिर से प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हैं ये चालू हो गया। फिर से अगर हम प्रेस करते हैं तो ये पॉज भी हो जाता है। तो नेक्स्ट यहाँ पे मेन्यू बटन है। जैसे मेन्यू बटन प्रेस करते हैं तो कोई भी कंटेंट के अंदर मेन्यू आ जाता है। जैसे अभी हम यूट्यूब ओपन किए तो यहाँ पे अगर हम मेन्यू बटन प्रेस करते हैं तो मेन्यू यहाँ पे टीवी का ओपन हो जाता है और बैक बटन प्रेस करने से बैक भी हो जाता है। और यहाँ पे होम बटन जो है ये काम नहीं कर रहा है और यहाँ पे नेविगेशन बटन दिया गया है। जैसे नेविगेशन बटन आप देख सकते हैं ये आराम से यहाँ पे काम कर रहा है और ओके बटन भी यहाँ पे आराम से काम कर रहा है। जैसे ओके प्रेस करने से कोई भी कंटेंट जो है वो प्ले हो जाता है। तो नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे वॉल्यूम रकर्स। जैसे वॉल्यूम रकर्स में यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ और कम कर रहा हूँ तो वॉल्यूम रकर्स आराम से काम करता है। म्यूट बटन भी आराम से काम करता है, जैसे ये म्यूट हो गया। और जो टीवी है ये हायर लर्निंग के लिए है, जो कि हम लास्ट पार्ट में इसको देखेंगे। तो यहाँ पे एक डेडिकेटेड बटन दिया गया है, इसको प्रेस करते हैं तो ये मीडिया की है, तो आपका टीवी का मीडिया ओपन हो जाएगा। तो आपका टीवी का मेमोरी में जो भी वीडियो, फोटो या म्यूजिक वगैरह है, या आप एक्सटर्नल कुछ भी हार्ड डिस्क या आप पेन ड्राइव लगाए हैं तो उसका वीडियो, फोटो और म्यूजिक वगैरह यहाँ से आप प्ले कर सकते हैं। और यहाँ पे जो इंटरनेट का बटन दिया गया है ये भी यहाँ पे android tv में काम नहीं कर रहा है। तो ये airmouse का बैक साइड कीपैड दिया गया है, उसके थ्रू में भी आप कुछ टाइप कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे सर्च में जाता हूँ तो यहाँ पे अगर मैं कुछ भी टाइप करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टाइप हो रहा है। तो आपको जो भी सर्च करना है तो यहाँ से आप टाइप करके यहाँ से सर्च कर सकते हैं। और यहाँ पे कुछ न्यूमेरिक अगर आपको टाइप करना है तो फ्रंट में जो न्यूमेरिक दिया गया है उसके थ्रू में भी आप यहाँ पे कुछ टाइप कर सकते हैं। तो ये हमारा android tv box है जो ये टीवी में कनेक्ट हुआ है, बट अभी हम ये airmouse को इसमें कनेक्ट कर दिए हैं। तो अभी हम चेक करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो नेविगेशन बटन है ये प्रॉपरली काम कर रहा है। तो यहाँ से मैं यूट्यूब को ओपन करता हूँ तो यहाँ पे यूट्यूब ओपन हो गया। जैसे कि आप देख सकते हैं नेविगेशन बटन आराम से यहाँ पे काम कर रहा है और यहाँ पे ओके बटन प्रेस करने से ये जो वीडियो है ये प्ले भी हो जाता है। तो आप देख सकते हैं ये प्ले भी हो गया। तो यहाँ पे बैक बटन भी आराम से काम कर रहा है। जैसे मैं बैक कर रहा हूँ तो ये बैक बटन भी यहाँ पे काम कर रहा है। जैसे आप देख सकते हैं ये पॉज हो गया, ये फिर से रिज्यूम हो गया। तो यहाँ पे म्यूट बटन काम कर रहा है। जैसे मैं यहाँ पे म्यूट कर दिया तो आप देख सकते हैं टीवी में म्यूट हो गया। तो अनम्यूट करते हैं तो ये अनम्यूट भी हो रहा है। यहाँ पे वॉल्यूम को कम ज़्यादा भी आप कर सकते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं वॉल्यूम कम ज़्यादा भी हो रहा है। तो यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो अगर हम यहाँ से क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट वीडियो भी चालू हो जाता है और यहाँ से प्रीवियस करने से प्रीवियस भी हो रहा है। तो यहाँ पे मेन्यू बटन काम नहीं कर रहा है, होम बटन प्रेस करते हैं तो ये होम पेज में भी आ जाता है। तो यहाँ पे अगर हम मीडिया बटन को प्रेस करते हैं तो ये Android TV Box का मीडिया जो है यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो बैक बटन भी काम कर रहा है और इंटरनेट एक्सप्लोर अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप इंटरनेट भी सर्फिंग कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये गूगल अभी यहाँ पे ओपन हो गया। तो जैसे अभी आप देखें ये Android TV Box में ये हंड्रेड परसेंट काम करता है, जैसे कि Android TV में लगभग 90 परसेंट काम करता है, कुछ पर्टिकुलर एक दो की जो है वो काम नहीं कर रहा है, बट ये Android TV Box में ये हंड्रेड परसेंट काम कर रहा है। तो मैं अभी आपको बताऊंगा इसमें आप IR Learning कैसे करेंगे। जैसे ये नीचे चार बटन दिया गया है और ऊपर एक पावर बटन है, तो ये पांच बटन को आप IR Learning कर सकते हैं। तो ये IR Learning करने के लिए आपको दोनों रिमोट को ऐसे रखना पड़ेगा, जैसे यहाँ पे आईआर सेंसर रहता है तो ये दोनों को आमने सामने रखना पड़ेगा। तो उसके बाद आप ये जो टीवी लिखा गया है जो कि इसको आपको प्रेस करके रखना है। तो यहाँ पे लाल लाइट जल रहा है, तो ये लाइट फ्लैश हो रहा है। तो अभी ये IR Learning mode में आ गया है। तो नेक्स्ट अभी आपका टीवी में जैसे अभी हमको ये नेटफ्लिक्स का मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, फिर भी आपको और एक बार करके दिखाता हूँ। जैसे ये नेटफ्लिक्स का बटन को अभी हमको IR Learning करना है, तो इसको प्रेस करके रखेंगे तो आप देख सकते हैं ये भी फ्लैश हो रहा है, मीन्स ये रीड कर रहा है उसका प्रोग्राम को। उसके बाद हमको ये की प्रेस करना है, जैसे ये की में हमको IR Learning करना है तो ये की को प्रेस करके रखना है। तो अभी इसका नेटफ्लिक्स का जो भी प्रोग्राम है यहाँ पे ट्रांसफर हो गया, मीन्स ये की को प्रेस करेंगे तो नेटफ्लिक्स ओपन हो जाएगा। सेम अभी हमको यूट्यूब को यहाँ पे चेंज करना है, मीन्स यूट्यूब का प्रोग्राम को यहाँ पे लाना है। तो यहाँ पे पावर बटन जो है इसको ऑलरेडी मैं इसका पावर बटन के साथ IR Learning कर चुका हूँ। अगर आप पहली बार कोई भी रिमोट के साथ इसका IR Learning कर चुके हैं ये पांच बटन को, अगर दूसरे में कर देते हैं तो वो चेंज भी हो जाता है। जैसे कि अभी इसका पावर बटन इसके साथ अभी IR Learning है, अभी हम दूसरा कोई भी रिमोट अगर लेते हैं, ये रिमोट का पावर बटन को मैं इसके साथ IR Learning कर दूंगा तो ये हट जाएगा और ये ऐड हो जाएगा। तो अभी हमारा ये airmouse में IR Learning हो चुका है। तो यहाँ पे हम इसको चेक करते हैं। जैसे मैं पावर बटन को यहाँ पे प्रेस करता हूँ तो टीवी जो है पावर ऑफ हो गया। फिर से मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ तो ये टीवी यहाँ पे ऑन हो गया। तो उसके बाद यहाँ पे जैसे ये रेड वाला बटन को हम नेटफ्लिक्स में सेट किए थे तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये नेटफ्लिक्स यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो नेक्स्ट जो है यूट्यूब में, तो यहाँ पे प्रेस करते हैं तो ये यूट्यूब भी यहाँ पे ओपन हो गया। तो ये येलो वाला को हम सेट किए थे हमारा अमेजन प्राइम वीडियो के लिए, तो यहाँ पे मैं इसको क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे अमेजन वीडियो जो है प्ले हो जाता है। तो इस तरह में आप आपका टीवी का रिमोट का कोई भी की को यहाँ पे IR Learning कर सकते हैं और ये एक ही रिमोट में आप आपका टीवी या Android TV Box को ऑपरेट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये airmouse का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahoo technoguide। आपका दिन शुभ हो।